स्मोकिंग के हार्मफुल इफ़ेक्ट्स या तो हम ऐसे सुनते हैं
सिगरेट धूम्रपान स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। ये कैंसर का कारण बनता है।
या ऐसे देखते हैं। पर आज हम शांति से आपको धूम्रपान के हानिकारक प्रभावों के बारे में बताएंगे और एक मशीन भी बनाएंगे जिससे सिगरेट का टार जो आपको बीमार, बहुत बीमार करने के लिए काफ़ी है, उसे आप देख पाएंगे और अपने हाथों से छू भी पाएंगे। और ये टार कैसे हमें बीमार करता है, इसको जानने के लिए हम लंग्स का स्ट्रक्चर और उनके काम करने का प्रोसेस समझेंगे। तो चलिए पहले हम ये smoking machine बना लेते हैं। इसके लिए हमें दो सिरिंज, एक 10 एम एल की और एक 2 एम एल की, एक टी कनेक्टर, दो वन वे वॉल, चार छोटे फ्लेक्सिबल ट्यूब के टुकड़े, रुई, एक फोम का टुकड़ा और एक सिगरेट चाहिए होगी। सबसे पहले हम इस टी कनेक्टर के तीनों साइड में ये फ्लेक्सिबल ट्यूब के टुकड़े जोड़ देंगे। अब इन दोनों सिरों पर हम इन वन वे वॉल्स को जोड़ेंगे। तो इस साइड में हम इस काले भाग को जोड़ रहे हैं और इधर सफ़ेद भाग को। ये वन वे वॉल्स ऐसे बनाए गए हैं कि इनमें हवा काले से सफ़ेद की तरफ से जा सकती है, लेकिन इसका उल्टा पॉसिबल नहीं है। सफ़ेद से काले की तरफ हवा नहीं जा सकती, इसलिए इनको वन वे वॉल्स कहते हैं। अब इस फ्लेक्सिबल ट्यूब की मदद से हम इन दोनों को जोड़ देंगे। सिरिंज का प्लंजर निकालकर हम यहाँ पे ये फोम के टुकड़े को चिपका देंगे। इससे ये कनेक्शन एयर टाइट हो जाएगा और यहाँ से हवा अंदर नहीं जाएगी। अब ये टी कनेक्टर से हम इस बड़ी वाली सिरिंज को जोड़ देंगे। अब सबसे आखिर में इस वॉल को खोलकर एक छोटा सा रुई का टुकड़ा हम इसके अंदर लगा देंगे। और इसको वापस बंद कर देंगे। अब जैसे ही हम प्लंजर को पीछे की तरफ खींचते हैं, तब इस वाले वॉल से सिगरेट का धुआं अंदर आता है और इस समय ये वाला वॉल बंद रहता है। और जब हम दबाते हैं तो इस वाले वॉल से धुआं बाहर निकलता है, तब ये वाला वॉल बंद रहता है। ऐसे ही हम इस प्लंजर को आगे पीछे करते रहेंगे जब तक कि ये सिगरेट ख़त्म ना हो जाए। ऐसे ही हम प्लंजर को ऊपर नीचे करते रहेंगे जब तक कि ये सिगरेट ख़त्म ना हो जाए। सिगरेट पूरी ख़त्म हो चुकी है, तो चलिए अब ये देखते हैं कि जो हमने रुई का टुकड़ा लगाया था उसके क्या हाल है।
रुई का टुकड़ा सफ़ेद से काला पड़ गया है और यही वो tar है जो हमें बीमार करने के लिए काफ़ी है। इस चिपचिपे tar को हम हाथों से छूकर भी देख सकते हैं। यही हाल जब हम सिगरेट फूकते हैं तब हमारे फेफड़ों का होता है। ब्राइट पिंक रंग के हमारे फेफड़े काले पड़ जाते हैं। अब हम ये देखते हैं कि लंग्स का स्ट्रक्चर कैसा होता है और सांस लेने पर अंदर क्या प्रोसेस होता है और सिगरेट पीने से उस प्रोसेस में क्या दिक्कतें आती हैं, ये भी हम समझेंगे। जब हम सांस अंदर लेते हैं तो हवा हमारी नाक और मुंह से होती हुई एक पाइप जैसे स्ट्रक्चर से अंदर जाती है, जिसे ट्रैकिया कहते हैं। ये ट्रैकिया आगे जाकर दो भागों में बढ़ जाता है, जिन्हें ब्रोंकस कहते हैं, और ये ब्रोंकस छोटी-छोटी ब्रांचेज में बढ़ जाता है, जिन्हें ब्रोंकाई कहते हैं। ये ब्रोंकाई गुब्बारे जैसी स्ट्रक्चर से जुड़ी होती हैं, जिन्हें एल्वियोलाई कहते हैं। और एक इंसान में इन एल्वियोलाई की संख्या लगभग 50 करोड़ होती है। अगर हम इन एल्वियोलाइज को बड़ा करके देखें तो ये कुछ इस तरीके से दिखती हैं। जब हम सांस अंदर लेते हैं तब ये फूल जाती हैं और सांस छोड़ते हैं तो पिचक जाती हैं। और यहीं पर कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का एक्सचेंज भी होता है। इन एल्वियोलाइज के चारों तरफ पतली पतली ब्लड से भरी नलियां होती हैं, जिन्हें कैपिलरीज कहते हैं। इन कैपिलरीज में हार्ट से डीऑक्सीजनेटेड या CO2 युक्त ब्लड आता है और एल्वियोलाई में ऑक्सीजन होती है, तो यहाँ डिफ्यूजन या विसरण के माध्यम से गैस का एक्सचेंज होता है। एल्वियोलाई में ऑक्सीजन का कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है और कैपिलरीज में कार्बन डाइऑक्साइड का, तो CO2 alveoli में चली जाती है और ऑक्सीजन कैपिलरीज में आ जाती है। गैसेस के इधर-उधर जाने का ये प्रोसेस एक सेकंड से भी कम टाइम में हो जाता है। तो कुल मिलाकर कार्बन डाइऑक्साइड ब्लड से फेफड़ों में चली जाती है और ऑक्सीजन फेफड़ों से ब्लड में आ जाती है। ब्लड में जाने के बाद ये oxygen molecules red blood cells के हीमोग्लोबिन से जुड़ जाते हैं और ये ऑक्सीजन युक्त ब्लड पहले हार्ट में जाता है और फिर इसे हार्ट पूरे शरीर में पंप कर देता है। लंग्स में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का डिफ्यूजन अच्छे से इसलिए हो पाता है क्योंकि हमारे फेफड़ों का सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा होता है। अगर हम इन सभी एल्वियोलाई को खोल दें तो इनका एरिया 80 स्क्वायर मीटर होगा, जो तकरीबन एक बैडमिंटन कोर्ट के बराबर है। यानी जितना ज़्यादा सरफेस एरिया उतना ज़्यादा गैस का एक्सचेंज। अब आखिर में हम ये समझते हैं कि हवा हमारे लंग्स में कैसे आती है और बाहर कैसे जा पाती है। हमारे लंग्स नीचे एक डायफ्राम से जुड़े होते हैं। जब ये स्ट्रक्चर नीचे की तरफ खिंचता है तो लंग्स फूल जाते हैं, जिससे लंग्स का वॉल्यूम बढ़ जाता है और प्रेशर कम हो जाता है। बाहर एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज़्यादा है तो हवा बाहर से लंग्स के अंदर आती है, ज़्यादा प्रेशर से कम प्रेशर की तरफ।
सांस बाहर छोड़ने के लिए डायफ्राम ऊपर हो जाता है, जिससे वॉल्यूम कम तो प्रेशर ज़्यादा। अब अंदर ज़्यादा प्रेशर और बाहर कम प्रेशर, तो हवा अंदर से बाहर चली जाती है। इसको हम इस मॉडल की मदद से भी समझ सकते हैं। यहाँ पे हमने एक प्लास्टिक की बोतल को काट कर उसके नीचे एक कटा हुआ बलून लगा दिया है और इसको एक सेलो टेप से चिपका दिया। ये वाला बलून डायफ्राम का काम करता है और अंदर जो ये दो छोटे बलून हैं वो लंग्स को दर्शाते हैं। जैसे ही हम इसको नीचे की तरफ खींचते हैं, लंग्स फूल जाते हैं, यानी बाहर की हवा अंदर लंग्स में भर गई। और जैसे ही हम इसको छोड़ते हैं, ये लंग्स पिचक जाते हैं, यानी अंदर की हवा बाहर चली गई। सांसों के इस खेल में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड ही अंदर बाहर नहीं होते, हमारा मूड भी सांसों से जुड़ा हुआ है। जब हम स्ट्रेस्ड होते हैं तब हमारे शरीर में ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता है और जिससे हमारी हार्ट रेट बढ़ जाती है और हमें बेचैनी सी होती है। और जैसे ही हम लंबी सांस लेते हैं तो ये एल्वेलाई फूल जाती हैं और हमारा ऑक्सीजन लेवल फिर से नॉर्मल हो जाता है। इसलिए मेडिटेशन, योगा और प्राणायाम करने से हम स्ट्रेस फ्री हो जाते हैं। तो हम स्ट्रेस और हार्ट रेट को भले ही डायरेक्टली कंट्रोल ना कर सकते हों, लेकिन हम डायाफ्राम को कंट्रोल करके सांसों को कंट्रोल कर सकते हैं और स्ट्रेस को डाउन ला सकते हैं। स्टैनफोर्ड के एक न्यूरोबायोलॉजिस्ट एंड्रयू ह्यूबरमैन एक स्पेशल ब्रीदिंग टेक्निक की स्टडी कर रहे हैं जिससे स्ट्रेस कम होता है। इस ब्रीदिंग टेक्निक में दो बार नाक से सांस अंदर लेते हैं और फिर मुंह से लंबी सांस छोड़ते हैं। तो योगा करते रहे, स्मोकिंग से दूर रहे और आपके आसपास जब भी कोई सिगरेट फूकता हुआ दिखे उसे ये टार जरूर दिखाएं। Thank you. और इस टार को आप अपने हाथ से छू के भी देख सकते हैं, ये बहुत ही चिपचिपा है, अजीब सा है ना। सिर्फ बोल सकती हूँ ना। सांसों के इस खेल में सिर्फ ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड ही बाहर अंदर बाहर नहीं होते, हमारा मूड भी सांसों से जुड़ा हुआ है। जब हम स्ट्रेस्ड होते हैं तो शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, जिससे जिससे हमारी हार्ट रेट बढ़ जाती है और थोड़ी बेचैनी सी होती है। चलो।